Welcome to our channel Gravity Coaching Center Quantitative Aptitude Chapter HCF and LCM Question No. 64 If N is the greatest number that will be divided these numbers and leaves the same remainder in each case So what is the sum of the digits of N So, this case में हम क्या करेंगे पहले इन number का difference निगाल लेंगे तो सबसे greater number क्या है 6905 इसमें हम दोनों इसके smaller number से माइनस कर देंगे एक है 4665 और फिर एक हम माइनस करेंगे 6905 को 1305 और इन दोनों में 4665 को 1305 से माइनस करेंगे तो इनके result क्या क्या आएंगे 2240 और इसके 5600 और थिरी थिरी 60 अब हम इसका क्या क्या करेंगे है एच सेफ निकाल लेंगे पहले इन सारे नमबर को आएंगे 10 से क्सेल करते हैं तो यह होजाएगा 224 और यह हो जाएगा 56 0 और थिरी थिरी 6 अब फिर इस नमबर को हम 4 से क्सेल करेंगे तो 4 से डिवाइट करने से क्या आएगा यह 50, 6, 140 और 84 अब फिर इन नमबर को हम 7 से डिवाइट कर रहते हैं तो यह होजाएगा 2 नहीं स्वारी इसको अगेन 4 से करते हैं अगेन 4 से डिवाइट करेंगे तो यह हो जाएगा 14 35 और 4 2 जा 8 4 1 जा अब यह सारी किसके टेबल से कैंसल हो रहे हैं 7 से 7 2 जा, 7 5 जा, 7 3 जा और इसका अब कोई क्यमान फक्टर है नहीं तो हCF एको 1 1 2 0 तो अगेन टो जाएगा नहीं एको 1 1 2 0 therefore sum of digits sum of digits sum of digits in n equal to 1 plus 1 1 plus 1 plus plus 2 plus 0 so the total is a 4 so option c is the right answer 1 3 2 5 6 15